बीजेपी कट्टा बाद नहीं बलकी विकास बाद के नाम पर यूपी में सरकार बनाएगी ये कहना है उत्तरपरदेश के डिप्टी सियम दिले सर्मा का दिले सर्मा आज कट्रा और तेलहर विधान साबा में परभावी मतदाता समेलन में सामिल हुए थे साथ ही उन्होंने बीजेपी परत्यासियों के समर्थन में बोट भी मागे नमस्कार मैं हूँ बलजीज सिंग और आप देख रहे हैं मिसन 24 इंटो 7 बुलेटिन की शुराद करेंगे हेडलाइन से और उसके बाद आपको दिखाएंगे दिन भर की सब इस चोटी बड़ी भावी मतदाता संबाद में हुए सामिल विपच्च पर बोला करारा हमला कहा अब यूपी में तमन्चाबादी नहीं विकासबादी सरकार है दिने सर्मा ने तिलहर में भी प्रभावी मतदाता संबाद कारिकर में लिया हिस्सा सायर मुनवराना के ब्यान पर किया पलटवार कहा दस मार्च को मुनवराना को छोड़ना पड़ेगा यूपी जिलादिकारियों में इस परताब सिंग ने चुनाव प्रिचकों के साथ की बैठक चुनाव की तैयारियों को लेकर की चर्चा चुनाव के लिए बनाए गए हैं प्रिचक साजांपुर पुलिस का धर पकड़ा भियान लगातार जारी बीते 24 गंटे में 40 अपरादियों को किया गरिपतार कच्ची सराप, तमंची और ताज के पत्ते भी हुए बरामत और भारतिये किसान मजदूर यूनियन ने भी समाजवारी पार्टी को दिया समर्थन मिरानपुर कट्रा में हुई पैठक के दोरान यूनियन के पदादकारियों ने लिया फैसला कहा सपा परत्यासी राजिये स्यादव को लड़ाएंगे चुनाओ उत्रप्रदेश के डिप्टी सीम दिनेज सर्मा आज कट्रा पहुँचे यहाँ वैप परभावी मतदाता सम्मेलन में सामिल हुए इसके अलावा उन्होंने डोर टू डोर जाकर बीजेपी के पच्छ में वोट मागे इस दोरान उन्होंने कहा कि हमारी सरकार तमंचावादी नहीं बल्कि विकासवादी सरकार बनाएगी कट्रामी डिप्टी सीम दिनेज सर्मा ने कहा कि सपा बसपा कॉंगरिस ये सब आपस में मकाबला कर रही है और नमबर दो पर आने के लिए जद्व जहद कर रही है भाजबा का किसी से कोई मुकाबला नहीं है बाजबा इस बार पूर्ण बहुमत के साथ सरकार बनाएगी उन्होंने ये भी का कि 10 मार्च को रिजल्ट आने के बाद विवक्षियों को असली जवाब मिल जाएगा तिलहर विधान साबा में प्रभावी मतदाता संबाद कारकर में पहुंचे डिप्टी सीम दिने सर्मा ने मुनबर राना पर पलटवार किया है दरसल मुनबर राना ने ब्यान दिया था कि अगर यूपी में बीजेपी की सरकार बनी और योगिया दितिनात को यूपी का सीम बनाए गया तो वह यूपी शोड़ देंगे मुनबर राना की इस ब्यान के बाद उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीम दिने सर्मा ने करार आचवाब दिया है डिप्टी सीम दिने सर्मा का कहना की दस मारुच को उत्तर प्रदेश में बीजेपी की सरकार बन रही है ऐसे में मुनब्बर राना को यूपी शोड़ना होगा सायाँपूर नगर विधानसभा से भाजपा प्रत्यासी सुरेश्कुमार खन्ना ने डोर टो डोर जाकर जनसंपर किया आपको बता दें कि सुरुषकुमार खन्ना आठ वार्स सायापूर नगर विधानसाबा से विधायक है साजावपुर में नुक्त किया गया प्रेचकों के साथ दिलादिकारियों मेश परताब सिंग ने एक बैठक की बैठक में विधानसाबा चुनाव की तैयारियों को लेकर अहम चर्चा की गई बैठक में सभी विधानसाबा के सम्माने प्रेचक वैप्रेचक और पुलिस प्रेचकों ने सब्बंदित विधानसाबा चुनाव की तैयारियों के संबंद में जानकारी ली उनने का कि भारत में निर्वाचन आयोक द्वारा जारी सभी दिसा निर्देसों का पालन हो और सभी तयारिया निर्धारित समय पर पूरी कर ली जाएं पूआया विधानसबों से भाजपा के प्रत्यासी चेत्राम ने सिंधहुली शेत्र के गाउं मियापूर, अक्तियारपूर, दिलावरपूर, सही तासपास के कई गाउं में जनसंपर किया आपको बता दें कि चेत्राम पहले भी गई बार पुआया विधानसभा से जीत का पर्चम लहरा चुके हैं वहीं 2017 में भाजपा में रहते हुए भी वो विधाक बने थे और इस बार भी चेत्राम भारी मतों से जीत का दावा कर रहे हैं सायापूर पुलिस ने अपराधियों के खिलाब तावर तोड कर रवाई करते हुए बीते 24 गंटे में 46 अभियोक्तों को गिरिफ्तार किया है किरिफ्तार किये गया अभियोक्तों के पास से अवैस्तर कर्ची सराब और तास के पत्ते सहित नगदी भी पर आमद हुई है पुलिस का ये धरपकड अभियान सभी धान शेत्रों में एक साथ चलाए गया था फिलाल पुलिस ने का रवाई करतो इस दो भी अभियोक्तों को जेल भेज़ दिया है सायहंपुर की नगर बिधान सभा से निर्दलिय प्रत्यासी अंसुपांडे ने जहर के महला रेती में डोर टो डोर जन्संपर किया इस दोरान अंसुपांडे ने अपने पक्ष में वोट करने की अपील की आपको बता दें कि अंसुपांडे कांग्रेस से टिकट की मांग कर रहे थे वहीं जब कांग्रेस ने पूनम पांडे को चुनाव मैदान में उतार दिया जिसके बाद अंशुपांडे ने निर्दली चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया और अपना पर्चा दाखिल कर दिया सहर विधानसवा से समाजवादी पार्टी के प्रत्यासी तन्वीर खान ने भी विधानसवा शेत्र में जन्संपर किया तन्वीर खान ने शेत्र के कई गाउं में जन संपरकर अपने पक्ष में वोट करने की अपील की आपको बता दें कि तन्वीर खान की सीधी टककर आठ बार के बिधायक और यूपी सरकार के गैमरेन मंतरी श्रोष कुमार खन्ना से है तन्वीर खान ने दावा किया है कि इस बार सायाँपुर के सभी छै बिधान सभाओं में जीत का पर्चम लहराएंगे मीरानपुर कट्रा के फील लगर में भारती किसान मजदूर यूनिन की एक बैटक संपन्न हुई बैटक में समलित किसान मजदूर यूनिन के पदाधिकारियों ने कट्रा विधानसभा से सपा प्रत्यासी राजे सियादब को समर्थन देने का विचार किया इस दावरान सभी ने हमी भरते हुए राजे सियादब को समर्थन देने की घोशला की